नमस्कार मैं रवी कुमार पांडे आप लोगों के साथ और आप देख रहे हैं तरंग 24 नियूज आप लोगों के अपडेट करवाऊंगा एक बड़ी ख़बर से जो कि पहले भी मैं आप लोगों को नई गड़ी दिवलाज जलप्रपात के पास लेकर आचुका हूं जहां आप Ground Zero पर खबरे देख चुके हैं जहां देखा ये गया था कि एक लड़का जिसका नाम रंजीत था जो अपनी पत्नी आरती से काफी परिसान था वो भी एक बेवफाई के कारण उसका कहना ये था कि मेरी जो पत्नी है वो किसी अन्यवेक्टी से फोन पर बात करती है हलाकि आज के वे इस परिवेस और कल्चर को देखते हुए कोई अलग बात नहीं हुई और नहीं कोई नई बात है क्योंकि आएक दिन डिबोस के मामले देखे जाते हैं या यह कह सकते हैं कि पत्निया जो है लगातार लभर के चकर में अपने पती को लगातार धोखा देती आ रही है यह वारदात जो है यह 6 दिसंबर की है जब पती पत्नि में जम कर जगड़ा होता है यानि कि आरती और रंजीत में दोनों में जम कर जगड़ा होता है इसके बाद जगड़ा होने के बाद यह 6 दिसंबर को दो बज़े के आसपास यह जल प्रपात के पास आके जो कि देवल इतना है 6 दिसंबर को जो दो बजे जहां उपर से कुटता है लगभग इसकी अगर गहराई की बात की जाए तो एक खाई से कम नहीं है लगभग जो 400 से 500 फिट की गहरी एक उपर से नीचे की तरफ जो जल प्रपाती आ रही जहां कुंड में लगभग 500 से जादा फिट की गहर पानी भरा हुआ हलाकि ये अभी इसका अंत नहीं मिलता है लेकिन जब इस बात पर जाता है लोग की आखिर में ये कहां गया इसकी बॉड़ी कहां गई तो लगभग 6 तारिक से लेकर के 10 तारिक तक इसकी बॉड़ी का कुछ पता नहीं चलता है अलाकि 6 तारिक को जब खाने में बैठ जाती है हलाक इस पूरे बात पर अगर बात की जाए कि आखिर में इस पूरी वारदात में आगे क्या हुआ तो मैं आप लोगों को बताता चलू कि इस पर लगभग यह 13 तारीक की वारदाःत है जो 13 तारीक को बारत से 13 तारीक के बीच में लगातार तरंग न्यूज और भी न्यू चैनल वहाँ पर पहुंशते हैं लगभग इसके बाद जो है लगतार बात करने के बाद और खबरूं के प्रकासन के बाद देखा ये जाता है कि वहाँ पर NDRF टीम, SDRF टीम पहुंचती है जो की जवलपूर से यस्पी के द्वारा, जो की रिवा यस्पी, नमनीद भसीन से लगातार संपर्क किया जाता है संपर्क करने के बाद उनसे जब बात की जाती है, तो उनके द्वारा कहा जाता है कि हमारे पास कोई भी लोकल रेस्क्यू करने वाले, यहाँ पर कोई SDRF की टीम या फिर NDRF की टीम के पास कोई गैस सलेंडर उपलबदन नहीं है जिसके बाद लगभग यह 4-6 दिन तक लगातार देखा जाता है कि बॉड़ी ढूनने के लिए कोई भी टीम नहीं पहुंसती जो कि खबरों के पकासन के बाद लगातार उनके द्वारा फिर जवलपूर संपर किया जाता है इसके बाद जवलपूर से टीम पहुंसती है जो कि यह 12 तारिक को लगभग साम को 5.5 के बीच जो कि आप खबरों में देख चुके हैं कि 5.5 के बीच वहाँ पर यह लोग पहुंसते हैं तेरा तारिक को मॉर्निंग की बात है जब लगातार रेस्क्यू चलता है जो वहाँ पर टीम पहुंसती है वो 400 फिट नीचे जाती है जो ग्रामिर जनों के द्वारा वहाँ पर लोग इकठे होते हैं उनकी बोट को और उनकी बोट की मसीन को यहाँ तक कि उनके जो भी अस् खोर के द्वारा यह कहा जाता कि लगबग 100 फिट नीचे में पहुंचा लेकिन इस कुंड का अंत नहीं मिल रहा नहीं बोटी देखी जा रही है इसके बाद अगर बात की जाया तो लगातार उनकी बोटी भी नीली पड़ जाती है सफेद पड़ जाती है और वो लोग वहा रेस्क्यू जो होगी वो कल होगी इसको लेकर के दोपार में दो बज़े के आसपास वो लोग निकल जाते हैं जहां कि यह देखा जाता है कि SDRF की टीम जो जबलपूर की आती है वो भी बाड़ी उस तेरा तारीक को नहीं ढोड़ पाती है वहीं 14 तारीक की अगर वारदात को जो हुआ उस ताइम पर यह देखा जाता है कि बाड़ी ढूनने के लिए कोई भी अंदर नहीं जाता सिर्फ बोट और काटे का इस्तमाल किया जाता है लेकिन बाड़ी कहीं पर भी काटे में नहीं फस्ती जिसको लेकर के वो फिर से छोड़ के चले जाते हैं और हार माल क्योंकि बाड़ी अब जब भी आएगी अब अपने से बाड़ी अब उपर आएगे लगातार मैं बात करूं कि यह जो आरती का पती जो की आरती घर से फरार हो चुकी है अब तक वहां से अब देखती है जब की पती पानी में डूबने जा रहा है उसी ट्राइम पर आरती नाम की जो आरती साकेत नाम की जो लड़की यानि की जो आउरत है उसकी वहां से गायब हो जाती है रफू चकर होते हुए थाने में रिपोर्ट भी लिखाती कि मेरा पती मुझे टाचर कर रहा था जहां की आरती का जो पती है वो तब तक पानी में डूब कर मर चुका था बात की जाया और आगे अगर कुछ तो आज 15 जो है दिसंबर को आज सुबाइ की घटना जो लगातार देखने को मिली कि 10 बजे जब उसके घर वाले जब परियन जो जाते हैं देखते हैं तो उस पानी में उसकी बॉड़ी उपर कहीं न कहीं दिख जाती है जो आप स्क्रीन में इस टाइम पर देख रहे होंगे कि बॉड़ी सीधे देखने को मिल पा रही होगी इस टाइम पर जो परियन है जब उनको बॉड़ी देखने को मिलती है तब पूरे लोग नीचे जाते हैं ग्रामिन जन जो है वो भी नीचे जाते हैं और देखने के बाद बारदात की लेकिन सबसे बड़ी बारदात जो थी वो ये है कि पती पत्नी के जगड़े के बीच में एक व्यक्तिकी जान जा चुकी है क्या जो पत्नी के चलते जो है ये प्रतारीत हुआ जो कि रंजीत साकेथ जिसकी उम्र लगभग 24 बर्स जो कि पितार रामसिया साकेथ है और ये जो है नई गड़ी थाना अंतरगत का ये मामला है क्या बाकई में पुलिस भी इस पर कोई एक्सन लेगी क्या उस पत्नी पर कोई एक्सन होगा या फिर बाकई में पत्नी की रिपोर्ट पर ही पतियों को हमेशा प्रतारित करते रहेंगे एक ये बड़ा सवाल है हला पूरे वारदात पर पुलिस ने क्या कहा वो भी आप लोगों को हम सुनाएंगे देखिए यह पुलिस का बया है सवाल है कि STIARP टीम दो दिन कार करती है तो उनके इमानदारी पर सर आपका क्या था देखिए क्या है उनका अपना प्रोज़ार है चुकि जो एक्सपर्ट लोग होते हैं उनके वारे में हम लोग क्या राय दें तो कि वो अपने ही तरीके से अपना विश्यशक जो अन्हों र प्रियासों में ठोड़ा वह जो भी रहा हो और लेकिन आज तो लगवाग मिली गई है तो हमारे लिए तो सुकून का विसाएगी तो सर ये परियानों को कब तक में इसमें बाड़ी जो सौपी जाएगी ये बस अभी 15-20 वेड में जो है चलानी प्रक्रिया जो हमारी रहती है पंच नामा हो जाए और उसके बाद कर रही हो जाएगी और आदे घंटे में इसमें बाड़ी मिल जाती है तो वह भी कम से कम उसका संसकार कर सकते हैं क्योंकि इतने दिनों से उसकी बाड़ी का इंतजार कर रहे था लागि बाड़ी काफी डिकंपोज हो चुकी है देखन है लेकिन अब जो है कहीं न कहीं उनका बेटा तो बागई में जाही चुका है अलाकि जब तक ये बाड़ी नहीं मिल जा रही थी तो कहींने कहीं संदे फुलिस को भी ठी स्टीर्फ टीम को भी थी यहां तक के पत्रकार के दोरा भी सवाल उठाये जा रहा था कि क्या बाग प्रसासन ने क्या करवाई किया जिस साइड में बोल रहा था उस साइड गया ही नहीं बोल रहा था कोई बोड़ी नहीं है से अपम्को अभी न्या चाहिए सर उस लड़की को भूख आए जायार सर अभी खाली न्या चाहिए सर और हमको कुछ नहीं चाहिए वो लड़की घर वाले ओ इधर आना चाहिए सर बस बहुत बहुत धन्यवाद ऐसी खास खबरों के साथ लगातार आप जुड़े रहें तरंग टोड़ी वो न्यूस पर और भी बड़ी खबरों से आप गत करवाऊंगा लेकिन सबसे पहले बात मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि कभी भी आपके साथ अगर ऐसा है तो आपको पानी में डूबने या मरने या फिर कुछ भी ऐसे करने की आवशकता नहीं है आप कंप्लेन कर सकते हैं कि आपकी पत्नी धोखा दे रही है और आप उसे डिबोस लेकर भी आप सही तरीके से अपने परिवार के साथ रह सकते हैं क्योंकि इस पूरे वारदात से अगर कोई आहत हुआ है तो वो है अपने आपके पिता और माता जिनके चलते लगातार आंसुओं को ले करके 10 से 12 दिन तक लगातार धन्ना प्रदसन उनका इस चीज के लिए हो रहा था आज 10 दिन पूरे कंप्लीट हो चुके हैं जिसके बाद उसकी बाड़ी मिल रही है और अभी तक जो है लगातार वो लोग जा करके पत्थर के किनारे बैठते थे और इंतजार करते थे कि बाड़ी कब बाहर आएगी मैं देख तो लूं कि जिन्दा है या मर गया जबकि सब आपको पता था कि अगर पानी के अंदर गया तो अब जिन्दा नहीं होगा लगादार अभी तक आप देख रहे थे तरंग टोड़ी फो न्यू जिसको ले करके मैं पूरी खबरों को प्रसारण करता रहा और यह सभी का सबाल था कि आखिर में क्या वो बाड़ी मिली या न बुद्धानिवाद नमस्कार जैहिन